कि समझ भोग विलाशों कोई मुख्ष समझ संसार को भोगनी की प्रवर्ति कि वोगतारम यगित अफ्साम सर्वलोग महेश्वरम यह अनंत बंभनांडों के भोगता एक मात्र स्री कृष्ष्ण नहीं हम भगवान की शरन में रहकर के भगवान के चरणों में रहकर करके हम सभी प्रकार आनंदित हो सकते हैं बहुत अलग हो करके तो हम संसार के भोगों में काम वासनाओं में उतरेंगे फिर काम क्रोध मद मोह नाथ नरक के पंथ फिर यह नरक में ले जाने वाले इसे दोते हैं जितने भोग विलाशन इसलिए भगों स्रीक्रशन कहते हैं एसाम तुंत गतम पापम जनादाम पूर्ण कर्मना पायस एक्टिविटीज करते करते पूर्ण धर्म करते करते दया धर्म करते करते निस्काम कर्म करते करते परोपकार करते करते जिनके पाप नश्ट हो गए हैं पूरी तरह से पापों का फलाना बंद हो गया है ऐसे व्यक्ति मेरी शरण मा आते हैं और मुझे ऐसे ही व्यक्ति द्वंदों से मुक्तों पाते हैं इच्छा द्वेस जैसे द्वंद से मुक्तों पाते हैं उनके इर्दे में इच्छा की जगह मेरी सेवा और द्वेस की जगह मेरा प्रेम उनके इर्दे में भर जाता है ते साम द्वंद गत्व ते साम ते द्वंद महो निर्मुकता ऐसी व्यक्ति जिनके पाप पापों का फ़लाता बंद हो गया है यह पाप पूर्णता है जल गये हैं एसी व्यक्ति द्वन्द से परे होते हैं ते द्वन्द मोगो निर्मुकता और यह द्वन्द इच्छाद्वेश से जो परे हो गया है बजनतिमाम द्रड़वरत आ तो फिर व्यक्ति मुझे द्रड़वरत द्रड़ संकल्प लेकर कि की बहुत हो गया बार बार संसार का भोग किया है इस बार नहीं करूंगा बहुत जनम बिचुड़े थे माधो यह जनम तुमारे ले खे बहुत जन्म बिचुड़े थे मादो बहुत जन्मों से हम आपसे दूर रहें आपको भूल गए संसार में पाप को अपना लिया विसे भूगों को अपना लिया बैमनुष्यता को धारन कर लिया अभी इस जन्म में हम आपकी शर्ण मा आना चाते हैं ऐसा व्यक्ति मेरी शर्ण लेता है और द्रगवरत लेकर के मेरा भजन करता है मुझे पानी की मेरे धाम में आने की कौशिश करता है इस संसार के जन्म मरन जराव्यादी से छूटने के लिए प्रियत्न करता है और छूट जाता है ते दुन्द मोह निर्मुता दुए दुन्दों से परे हो जाता है फिर उसके रिद्य में मेरी प्रेम भरी सेवा और मेरा प्रेम समाईत हो जाते हैं ऐसा ही वक्ति मुझे प्राप्त करता है जो द्रडवृत लेकर के मेरा भजन करता है यह भगवान कह रहे हैं एसाम त्वंत गतं पापं जनानाम पुर्ण कर्मनाम ते द्वंद मोह निर्मुक्ता भजन ते माम ध्रडवृता ऐसे लोग मेरा भजन करते हैं जरामर्ण मोक्षाय मामा सृत्यतंतिये ते ब्रम्मुतद विदो विदो कृत्सनम अध्यात्मं कर्मुचाखिलं ते भगवानी कहा कि एसी व्यक्ति मेरे आश्रम में रहकर के मेरी शर्ण में रहकर के जनम जरामर्ण मोक्षाय मामा सृत्यतंतिये जरायनी बुड़ापा मरण यानी मृत्यों इनसे मुक्त होने के लिए मेरे आश्रम में आते हैं मेरी शर्ण में आते हैं और यतनती प्रियतन करते हैं मुझे प्रसंद करने का मुझे रहाने के लिए मेरी सेवा करके मुझे पुष्प अरपन करके मेरा भजन करके मेरा कीरतन करके मेरा नाम का जब करके नाचते हैं मेरे मंदिरों की मूर्तियों के सामनी मेरा ने गुम्रू बांद लिये थे भगवान कर जाने के लिए गुम्रू खरीद लिये थे चित्त औरगण उदैपुर के बाजार में से बांद लिये पाओं में नाचती थी राजकुमारी थी पत्रानी थी चित्त औरगण की राजकुमारी थी उदैपुर की पत्रानी थी पाओं में सब लुट गया सब छुट गया कब मिलेंगी मुझे मेरे माधव मेरो तो गिर्दर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पति सोई छान दई कुल की कानी कहा करेगो कोई संतन ढिंग बैट बैट लोक लाज खोई अस्वन जल सीच सीच भक्ती बेल वोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई दासी मीरा लाल गिर्दर तारोग होई अब तो प्रभु मुझे अपना लो अपनी दुलन की तरह आजाओ वर्दो मेरी मांग में सिंदूर मीरा बाई ने बांद ली थे गुंगुरू तग गुंगुरू बांद मीरा नाचीरे लोग कहें मीरा भईर बावरी सास कहें कुलू नासीरे तग गुंगुरू बांद मीरा नाचीरे भिश का प्याला राणा ने भेजा, पी गई मीरा हासिरे भगवान के प्रेम में जो पागल होते हैं उनके लिए बिश क्या करेगा? समाज का अपमान क्या करेगा उनको मान सम्मान की परवा नहीं रहती बिस्पान भी कर जाते हैं कौन संत है जिसने संसार का बिस्पान नहीं किया संसार में उनके उपर पत्थर पैंके उनको जहर दिया उनको मारा कतल किया फासी दी जीसस को फासी मंसूर के हाथ पाउं काटे फासी पलटका दिया सुक्रात को जहर पिला दिया मीरा को जहर पिला दिया बुद्ध भगवान को मारने की चेश्टा की गुर्णाना देव जी के उपर भी चट्टान खिसका दी मारने के लिए उन्होंने अपनी एक उव्य की शारे से वो चट्टान को रोगा शक्तिवान थे सक्तिवान है क्योंकि घगवान के ही जो स्वरूप है वो शक्तिवान है जो पवित्र परंपवित्र है वो शक्तिवान है पवित्रता में शक्ति होती है जरा अमरन मूख शाय तो इस जहर सब को पीना पड़ता है और संसार के पास है क्या जहर ही तो है जिसके पास जो होगा वो ही तो पिलाएगा अमरित तो मिलता है महापुर्शों के पास शुद्ध भक्तों के पास संसार के पास कहा मिलेगा संसार के पास मिलेंगी बीड़ी सिगरेट शराब गांजा भान तंबाकुब मांस मटन बीफ बलड जिवा ताश के पत्ते और चम्रे का व्यापार यह सब जहर है तो संसार देगा क्या इच्छाद्वेस वो अपने को राजा गोसित करने के लिए बड़ा गोसित करने के लिए वो भगवान के भी सामने तल्वार लेके आ जाएगा रावन राम के सामने आ गया इरणा कश्य को भी आ गया भगवान को तल्वार लेकर के खड़क ले लिया आत्मी खड़क निकाल ली जैसे इनर सिंग भगवान प्रगट रही लिए लिए भगवान के आगे उसकी खड़क क्या करेगी लिंग्स करेंगी क्या इस विचारे करेंगी क्या संसार वाले इनके पास जहरी तो है तो जहरी पिलाएंगे तो संतों को मारेंगे गाली देंगे जूटे लांचन लगाएंगे काला मू कर देंगे गदे पे निकाल देंगे बिठा के क्यों संथ अम्रित पिलाना चाहता है अम्रित इनको भाता नहीं जैसे गदे को कोई गी पिलाए और गदा कहे कि क्या करते हो मेरी गरदन को तोड़ रहे हो ऐसा ही हाल है तो पिर गदा दुलत्ती मारेगा नकारेगा अम्रित पीने से लेकिन भगवान कहते हैं कि जो मेरे आश्र में रह करके भगवान का आश्र है यहीं भगवान की शर्ण भगवान की शर्ण तभी मानी गई है जब कोई व्यक्ति भगवान की किसी शुद्ध वक्त के चल्णों में जाके मात अटेके प्रनाम करे, गुरू रूप से स्विकार करे, तो भगवान की शर्ण मानी जाती है, भगवान की शर्ण डारेक्ट नहीं मिलती है, शास्त्रों में मना किया है, भगवान की किसी शुद्ध वक्त की शर्ण में जाने से ही भगवान की शर्ण मिलती है, डारेक्ट एप्पोर्च नहीं होती है इसलिए भगवान स्वयम गुरू बनाने की सिक्षा देते हैं गुरू बनाएं कुष्ण बल्राम संदीप नी मुनी के आश्रम में गए शिक्षा लेने बेशक उन्होंने चौसट दिन में चौसट कलाएं प्रात करी उनके पास तो कलाओं का बंडार पहले से ही ह उनको जरुत नहीं लिए शिक्षा देने के लिए समाज में चौसट दिन में चौसट कलाओं कोई प्रात कर सकता है ये भी इशारा किया बगवान ने बगवान ने इस धरदाम पर जब थे प्रगट हुए तो सभी ऐसी लेलाएं की जो सभी नर और देवताओं से और दानओ अधाओं से ब्रह्मा जी से सबसे एक-एक हाथ उपर थी उससे ज्यादा नहीं वह चाहें तो अज्जारों में उपर कर दें नहीं एक एक हाथ उपर समझाने के लिए कि मैं भी तुम जैसा ही हूँ लिए देखो मैं भी तो गुरु बना रहा हूं चाहे चौसट दिन के लि को आपके लिए ऐख राम के भी गुरुत घुरु बिन गतिनी होती गुरु धिन घ्ञान नहीं मिलता है इस गुरुबिन एंकर कौन गाटेगा तुम्हारा कोई कहता श्रुडी के साहँआबाओ मेरे गुरु जी हैं तक मैं कहता हूं तुम अभी 40 वरस के हो साहँआबाओ क अन्य गुरु मान रखा है उनको अच्छा चलो ठीक गुरु मान रखा है फिर गुरु जी ने गुरु मान रखा है तो गुरु एक पवित्र भक्त होता है बगवान का तो उसकी पवित्रता तुमें भी तो तुमारे उपर भी तो उतरनी चाहिए तुम तो शराप पी रहे हो म शिष्ट का धर्म है क्यों भगवान की शर्ण में रहे अपने गुरू के इंस्ट्रेक्शन्स का पालन करें पवित्रता को अपनाएं गंदगी को साफ करें धर्म को अपनाएं अधर्म को नश्ट करें तो लोगों ने ऐसे धार ना कर रखिए कि हम तो मानते हैं स्रीडी के साहिवावक को गोलता हम जलाराम बापू को मानते हैं तो जलाराम बापू तो अभी नहीं है तो गोलता हम गुरू जगत गुरु स्री कृशन जगत गुरु उनकी चरंडों में तो बची कि भगवान ने गीता बोली है अपने षिक्षक के लिए तो शिष्ष बनो अर्जुन की तरह तो भगवान स्री में की instructions का पालन करो उनके आदेशों का पालन करो उनकी शिक्षा को स्वीकार करो भगवान कह रहे हैं कि मेरे आश्रे में रह करके जो जरा मरण से छुटकारा पाना चाहता है उसे मेरे आश्रे में रहना चाहिए मेरी शर्म में रहना चाहिए मेरी शर्ण में रह करके मेरा भजन करना चाहिए मेरी सेवा करनी चाहिए मेरा कहा मानना चाहिए मुझसे प्रेम करना चाहिए मेरी चरण करनी चाहिए मेरी शर्ण में रहना चाहिए मेरे पर डिपेंड रहना चाहिए जो कुछ मांगना है मुझसे मांगे कुछ निवेदन करना है मुझसे करे जरा मरण मुक्ष आय जरा मरण से मुक्त होने के लिए कि बार बार जनम बार बार मरण इससे मुक्ष म्राप्त करने के लिए छूटकरा पाने के लिए बगवाएं स्रीकृष्ण करें कि मेरी शर्ण में रह करके यत्न करना चाहिए मेरी शर्ण में रह करके ये जरा और मरन से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए यानि मेरे भजन करनी चाहिए मेरे सेवा करनी चाहिए मेरे नाम जिपद करना चाहिए, मेरा कीरतन करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए कि अरे कृष्णा आरे कृष्णा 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 अरि हारे कृतन करना चाहिए नाचना चाहिए यद करोसी यदश नासी यजुओसी ददास यद तपश्यसी कौन ते तद कुछ समधर पड़ुम अरे खुंती के नंदन अर्जुन जो तु कुछ खाता है करता है देता है तपता है उसम मेरे लिए कर तेरी सारी दिंचरिया मेरे लिए होनी चाहिए मुझे करने के लिए कर यद करोसी यदश नासी यजुओसी कुछ आउती देता है स्वा मेरे मेरे लिए कर वासुदेव यग कर लोग देवताओं के मन तुर्चारण करते हैं आउतियां देते हैं इंद्र देवा इन्नमा स्वाह और फिर प्रात्रा करते हैं हमको महल दो गोड़ा दो नौकर दो रानी दो सुख दो सुविदा दो अफसराएं दो सारी अफसराओं के लेके बैठे हमें एक अफसरा दो इंद्र है मन तुमारा इस शरीर में हमारा जो मन है यहीं इंद्र है यह इंद्र के यह चारों तरफ हजार नगन अफसराएं खड़ी होती हैं विचारों में ही सई सपनों में ही सई अए इस मन में सारा शंसार समाई इस समाया है यह मनीं भोक्ता बनना चाहता है मनीं चाहता करता है मनी द्वेश करता है मने मनुष्याडान करम बंद मोक्षय यह मनी ही तो है मनुष्यों के अंदर जिससे मनुष्य सब्द बनाए यह मनी ही तो है जो बंदन का कारण है यह चाहे तो जेल में ले जाए बेडियों में डाल दे यह चाहे तो नरक में ले जाए यह चाहे तो अपस परमिश्वर्ट से मिला दे यह मोक्षय कारण भी बन जाता है मन रोलने मनुष्या नाम कर्म बंध मोक्षय कर्मों के बंधन में डालता है तो मन से सावधान रहना मन की गती समझना कि कहां कौन सी चाल चल रहा है किस मारक पर जा रहा है तो वगवान सरी कृष्ण कहते हैं कि ये मन संसार में भटकेगा तुमारे बश में नहीं होगा जब तक तुम मेरी शर्ण में इसको नहीं लगा दोगे मेरे चर्णों में इसको नहीं लगा दोगे मेरे सेवा में इसको नहीं लगा दोगे मेरे नाम जप्र में इसको नहीं लगा दोगे मेरे कीर्तन में इसको नहीं लगा दोगे जब तक ये मेरे लिए नाचेगा नहीं ये तुमारे बस में नहीं होगा तो इसको मेरी सेवां में लगा दो यह अपने आप्शान बस में हो जागा और तुम्हारा मित्र बन जागा तुम्हारा कल्यान चाहने वाला बन जागा इमान जरा मरण मोक्षा है तब तुम्हें जरा बुड़ापा और मरण यानि मृत्यू से छुटकारा प्रात कर सकते हो और कोई मार्ण नहीं बतलाया भगवान नहीं होता कोई मार्ण यहां बोलते नहीं बोला जरा मरण मोक्षा है मामा सुर्थ यह तंति यह जो मेरी शवर में रह करके इस जनम मरण से छुटकारा पाने का प्रियत्न करते हैं ते ब्रह्म तद्विदू वोही ब्रह्म को पहचानते हैं ब्रह्म क्या है भगवान क्या है परमात्मा क्या है आत्मा क्या है ते ब्रह्म तद्विदू परम ब्रह्म क्या है ते ब्रह्म तद्विदू कृच्णम अध्यात्मम कर्म चयक्लम और वो यह जानते हैं मुझ परमिश्वर को, मेरी आत्मा को, मेरी सुप्रीम सौल को, मुझ सुप्रीम ब्राह्मन को, परम ब्राह्मन को, परमात्मा को ते ब्राह्मत अद्मिदु कृत्सनम अध्यात्मम वो ही जानते हैं आत्मा के विसे में, वो ही जानते हैं करम के क्षेत्र को, करम फिल्ड को, वो ही जानते हैं अध्यात्म के क्षेत्र को, आत्मा के फिल्ड को, चाखिलम और पूर्ण जो इस्तार है भगवान का उसके बिसे में उनको ही जानकारी है जो मेरी शर्ण में रहके जरामरण से मुक्त होने का प्रियास करते हैं यानि मेरी भक्ति करते हैं जरामरण मोक्षायो मामा सुर्टियतंतिये ते ब्रहमत तद्विदु कृस्णम अध्यात्म कर्म चाकिलं अध्यात्म क्या है आपकी आत्मा यह अध्यात्म है यहां पर अध्यात्मा को कहा है जो इटर्नल है फुल ऑफ बलीस है आनंद मई है हमेशा के लिए अध्या जो है आत्मा आत्मा अजर अमर अविनाशी है आनंद मई है ग्यान मई है आप सब यह आत्म देव आप सूरिय के समान तेजस्वी है लेकिन यह च्छे शक्तरों ने च्छे विकारों ने और बारे खजानों ने घेर करके यह घेर करके बैट गए आपको आपके उपर बादल की तरह चागए काले बादल मन रहा गए अब यह सूरिय तो लुपत हो गया दिखाई नहीं पड़ता और दिखाई पड़ते हैं काले बादल दिखाई पड़ते हैं शरीर कि मैं शरीर हूं मैं ताकतवर हूं मैं रूपवान हूं मेरे शरीर हैं मेरे बच्चे हैं मेरे पत्नी हैं मेरे दिखाई देते हैं अस्तवक्र महाराज ने जनकृषरी को फटका रहा था जनकृषरी दुझा से बड़े-बड़े विद्वानों से ब्रामणों से सच्छन करवा रहे थे अपनी महल में तर्व की तर्व सास्त्रार्थ चल रहा था विद्वानों जो इस्कोलर से जिनको जो किताबी कीड़े हैं जिनको शास्त्र का तोता रटंत का ज्ञान है अनुभव नहीं जब यह सत्संग में अश्टावक्र पदारे तो यह सारे विद्वान ब्रह्मन हस पड़े पंडित पंडित जिनको पंडित कोई जिनोंने धन्व समझाए हस पड़े अश्टावक्र जी को देख करके अश्टावक्र उनका नाम ही अश्टावक्र है उनका शरीर आठ जगे से टेड़ा मेड़ा था उनके पीछे भी शाप लग गया उनके पिताजी का उनके पिताजी ब्रह्मन थे कर्म कांडि ब्रह्मन जोतिस विद्यावाले शनी नवग रहके जाप करवाने वाले कर्म कांडि ब्रह्मन अश्टावक्र जब पेट में थे मा के पेट में सात्वे मैंने में जब बच्चा पहुंसता है तो कोई सिख्षा देने की पज्द्यति चली आई है आज भी है कल भी थी जैसे नारद मुनी ने भक्त प्रलाज जब गर्व में थे कयादु माता के तब नारद मुनी ने उपदेश किये थे कयादु को और वो सारे उपदेश बालक भक्त ने सुन लिये थे आद्यात कुझान भगवत कताईं ठीक वैसे ब्रह्मन कहते हैं पिता अश्टावक्र तो ने उनके शरीर में आठ जगे से टेड़े मेडे हैं इसलिए नाम अश्टावक्र पड़ गया है उनके पिता जी ने इंशाब दे दिया कि तुवस्टावक्र नाम से जाना जाएगा तेरे शरीर में आठ जगे से बाक होँगी टेड़ा मेडा होगा तो मेरे एग में बात नहीं सुनता पिता जी वेचारे मेहनत करते थे बच्चे को तैयार करते थे कि करमकांडी द्वान बने तो शिक्षा देते थे करमकांड की हुआ लेखन बालक बड़े चैतन्य थे इन्हों ने सोचा कि यो पिताजी जी शिक्षा मुझे देरहे हैं इस किसी संसाह में आदम्य पंसता है ये तो सबोई इंदर चंदर को मनाने वाली विद्या है बोग विलाशों को चाहने वाली विद्या है ये तो करमकान कहिए कि ये तो अभिध्या है ये तो संसार में फसाती है कि तुम शनी के जाप करो, इंद्र को आउती दो, चंद्र को आउती दो, वायुदेव को आउती दो, और इसे फिर घोडा गाड़ी मांगो, धन बैबाव मांगो, इस्त्री पुत्र मांगो, यह तो संसार में प्रसाने वाली विद्या है जकी साथिए मनें लाओ आपस आपसे जाइं एक जापसे, खगा हुआशा इंद्या वाली विद्या striving विद्या में विद्या थी टिया में अज़ को आपसेẫn सट्यम शुरम सुंदरम नमस्कार प्रमुग्राम सत्यम शेवं सुंदरम उसमें आपका हार्दिक अधिनन्दन क्यों सत्य को पैचानने की खोज में हम सब आ गए उस मैदान में आ गए हम जिसमें हम परम इश्व